हेलो एवरीवन, आज का जो टॉपिक होने वाला है वो टेंथ के सेकंड lesson का है, जिनका टाइटल है Nelson Mandela long walk to freedom. और ख़ुद autobiography है Nelson Mandela की, इनका पूरा नाम है नेल्सन रोलिहलाहला मंडेला। और बिफोर बिफोर you read पढ़ने से पहले मैं एक बार देख लेते हैं ये apartheid क्या है। Apartheid के बारे में देखें तो एक पॉलिटिकल सिस्टम होता है, रंग भेद जिसको बोलते हैं, that separate people according to their race, जो लोगों को एक दूसरे से उनकी नस्ल के हिसाब से क्या कर देता है, अलग कर देता है। और अभी तक ये एक ऐसा देश था साउथ अफ्रीका जहाँ अभी तक क्या चल रहा था, ये जो apartheid पॉलिसी थी वो अपनाई जाती थी। मतलब गोरो गोरे लोगों के द्वारा काले लोगों का एक्सप्लॉयटेशन किया जाता था, उनको डिस्क्रिमिनेट किया जाता था। ठीक है। Have you heard of Nelson Mandela Mandela and his African National Congress? क्या आपने Nelson Mandela के बारे में सुना है या फिर उनकी अफ्रीकन नेशनल कांग्रेस पार्टी के बारे में सुना हो, जिन्होंने लाइफ टाइम फाइटिंग की है किसके खिलाफ? Apartheid के, इस रंग भेद की नीति के खिलाफ। Mandela had spend thirty years in prison, और मंडेला ने लगभग तीस साल बिताए हैं जेल के अंदर इस नीति को ख़त्म करने के लिए, इसके विरुद्ध लड़ाई लड़ने के लिए। Finally democratic elections were held in South Africa in 1994, और उन्नीस सौ चौरानवे में आखिरकार पहले प्रजातांत्रिक चुनाव हुए अफ्रीका के अंदर और मंडेला वहाँ के पहले राष्ट्रपति चुने गए। और इस एक्सट्रैक्ट के अंदर, ये जो एक्सट्रैक्ट है, ये जो भाग है, इसके अंदर जो autobiography है Nelson Mandela की, long walk to freedom, Mandela speak about a historic occasion the inaugurations, एक ऐतिहासिक अवसर के बारे में बात करते हैं जिनका वो inauguration नाम रखते हैं, उद्घाटन समारोह जिसका वो नाम रखते हैं। क्या आप अंदाज़ा लगा सकते हैं कि ओकेजन किस प्रकार का होगा? ठीक है, तो चलिए हम lesson स्टार्ट करते हैं डायरेक्टली कि क्या होने वाला है उस अवसर के अंदर, क्या वो अवसर था, किस प्रकार का समारोह था, ये सारी चीज़ें। Tenth May dawn bright and clear, जो 10 मई की जो सुबह थी वो बिल्कुल साफ और चमकीली थी। For the past few days, और पिछले कुछ दिनों से, I had been pleasantly besieged by dignitaries and world leaders. Pleasantly का मतलब था सुखद रूप से, और बिजाइड का मतलब यहाँ यहाँ लिख रखा है to be surrounded closely by, घिरे हुए होना। तो मैं सुखद रूप से घिरा हुआ था बाय the dignitaries. Dignitaries का मतलब होता है सम्मानित या प्रतिष्ठित व्यक्तियों के द्वारा, और वर्ल्ड लीडर और विश्व नेताओं के द्वारा, who were coming, जो यहाँ आ रहे थे। ठीक है, क्या करने के लिए आ रहे थे? टू पे their respect, अपना सम्मान व्यक्त करने के लिए। कहाँ पर? बिफोर the inauguration, उद्घाटन से पहले। मैं उन लोगों से सबसे घिरा हुआ था जो यहाँ पर हमारे देश में आ रहे थे इस आ, सफलता के प्रति अपना सम्मान व्यक्त करने के लिए। उसके बाद में है the inauguration would be the largest gathering ever of international leader on South Africa African soils. और ये जो inauguration था, ये जो उद्घाटन समारोह था, वो अंतर्राष्ट्रीय नेताओं का सबसे बड़ा जमावड़ा होने जा रहा था।
कहाँ पर? दक्षिण अफ्रीका की इस धरती के ऊपर। The ceremony took place in lovely sandstone amphitheatre formed by the Union Buildings in Pretoria. और ये जो सेरेमनीज थी, जो उद्घाटन जो चल रहे थे, वो कहाँ थे? एक बहुत ही प्यारी सी सुंदर सी सैंडस्टोन बलुआ पत्थर से बनी बनी हुई एक रंगशाला। एम्पी थिएटर का मतलब यहाँ पर लिख रखा है a building without a roof, एक ऐसी बिल्डिंग जिसकी छत नहीं होती। तो वहाँ पर ये सेरेमनी चल रही थी और इस एम्पी थिएटर को किसने बनाया था? यूनियन बिल्डिंग्स ने बनाया था प्रिटोरिया के अंदर। For decade this had been the seat of white supremacy. और कई दशकों से ये जो जगह थी ये किसके शासन में थी? वाइट सुपरमेसी, मतलब गोरे लोगों की प्रभुसत्ता थी यहाँ पर। And now it was the site of rainbow gathering. और अब ये जगह बनने वाली थी एक इंद्रधनुषीय जमावड़े के रूप में, of different colour and nations, अलग अलग देशों और अलग अलग रंगों के लोगों के द्वारा एक बहुत बड़ा जमावड़ा होने वाला था। और ये जमावड़ा हो क्यों रहा था? For the installation of South Africa's first democratic non racial government, कि स्थापित हो जाए किसके अंदर? साउथ अफ्रीका की पहली प्रजातांत्रिक और गैर जातीय सरकार, जिसका यहाँ पर इंस्टॉलेशन होने वाला था, स्थापना होने वाली थी, उसको देखने के लिए यहाँ पर ये सब भीड़ इकट्ठा हो रही थी। नेक्स्ट आगे देखिए। On the on that lovely autumn day I was accompanied by my daughter Zenani. और उस दिन बड़ा प्यारा सा क्या था, ऑटम्स डे था। ऑटम्स का मतलब यहाँ पर पतझड़ है, पतझड़ का दिन था और बड़ा ही सुंदर दिन था वो। I was accompanied by my daughter Zenani, तो मैं अपनी लड़की के साथ में था, जो मेरी बेटी जिसका नाम जैनानी था वो भी मेरे साथ में थी। ऑन द पोडियम, और पोडियम यहाँ पर है एक ऐसा स्मॉल प्लेटफॉर्म जहाँ पर स्पीकर स्पीच तैयार करता है, बनाता है, देता है, तो मंच बोल सकते हैं आप। और मंच के ऊपर Mister de Klerk was first sworn is in as second deputy president. और पोडियम के ऊपर मिस्टर डी क्लर्क जो थे उनको पहले स्वर्ण दिलाई गई, शपथ दिलाई गई किसके रूप में? द्वितीय उप राष्ट्रपति के रूप में। यहाँ पर सेकंड डेप्यूटी प्रेसिडेंट का मतलब उपराष्ट्रपति के रूप में उनको शपथ दिलाई गई। उसके बाद में नंबर आता है मिस्टर थाबो अम्बेकी का, और मिस्टर थाबो अम्बेकी जो थे उनको स्वर्ण शपथ दिलाई गई in as first deputy president, पहले उपराष्ट्रपति के रूप में उनको शपथ दिलाई जाती है। उसके बाद में when it was my turn, और जब मेरा नंबर आता है, मेरी बारी आई, आई प्लेज टू ओबे, मैंने प्लेज का मतलब होता है शपथ ली, किस चीज़ की शपथ ली मैंने, टू ओबे, कि मैं ओबे करूँगा, आज्ञा का पालन करूँगा, and uphold the constitutions and to devote myself to the well being of the republic and its people.
और मैंने क्या शपथ ग्रहण की कि जब मेरी बारी आई तो मैंने संविधान को बनाए रखने की और उसका पालन करने की शपथ ली। और एक और शपथ भी ली मैंने, क्या शपथ ली कि मैं डिवोट कर दूंगा अपने आप को, किस चीज़ के लिए? डिवोट का मतलब होता है समर्पित कर देना, ठीक है। और मैंने स्वयं को गणतंत्र की और उसके लोगों की भलाई के प्रति स्वयं को समर्पित करने की भी कसम खाई। To the assembled guest and the watching worlds I said, और एकत्रित अतिथियों को और ध्यान से देख रहे पूरे संसार को मैंने इस प्रकार से कहा। मैंने क्या कहा, सुनिए अब आगे। Today all of us do by our presence here confer glory and hope to newborn liberty. Newborn का मतलब होता है नई जन्मी और लिबर्टी का मतलब होता है स्वतंत्रता, और कन्फर यहाँ पर दे रखा है देना, ठीक है, यहाँ पर फॉर्मल वर्ड है, उसका मतलब क्या हो जाएगा, देना। तो यहाँ पर आज हम सब यहाँ अपनी उपस्थिति के द्वारा नवजात स्वतंत्रता को सम्मान और आशा प्रदान करते हैं। Confer glory and hope, glory का मतलब होता है सम्मान, होप का मतलब होता है आशा प्रदान करते हैं। Out of the experience of an extraordinary human disaster that lasted too long must be born a society of which all humanity will be proud. और एक असाधारण मानवीय विपत्ति में से जो बहुत ही ज़्यादा समय तक चलती रही, एक ऐसे समाज का जन्म अवश्य होना चाहिए जिस पर पूरी मानव जाति को क्या हो, गर्व महसूस हो, ठीक है। नेक्स्ट है we who were outlaw not so long ago. We who were outlaw का मतलब यहाँ पर दे रखा है, क्या मतलब दे रखा है? Because of its policy of apartheid many countries, इस apartheid की पॉलिसी की वजह से बहुत ज़्यादा लोगों ने क्या कर लिए थे, अपने डिप्लोमेटिक जो रिलेशंस थे साउथ अफ्रीका के साथ में वो तोड़ लिए थे। तो कहता है कि हमें आउटला समझा जाता था, मुजरिम समझा जाता था, ज़्यादा लंबा समय नहीं हुआ था, अभी तक हमें मुजरिम समझा जाता था। Have today been given the rare privilege, और आज हमें क्या मिला है, एक विशेषाधिकार। प्रिविलेज का मतलब होता है विशेषाधिकार, एक दुर्लभ विशेषाधिकार मिला है, प्राप्त हो रहा है किस चीज़ का, to be host to the nations of world on our own soil, कि हम क्या कर रहे हैं, अपनी ही धरती पर संसार के राष्ट्रों की मेज़बानी कर रहे हैं। ये बड़ा ही दुर्लभ सौभाग्य हमें प्राप्त हो रहा है। We thank all of our distinguished international guest for having come to take positions with the people of our country of what is after all a common victory for justice, for peace, for human dignity. और यहाँ पर क्या बता रखा है, वी थैंक ऑल, हम सब का धन्यवाद करते हैं, हम अपने सभी सम्मानित, डिस्टिंगस्ड का मतलब होता है सम्मानित, अंतर्राष्ट्रीय अतिथियों का धन्यवाद करते हैं। किस लिए धन्यवाद करते हैं? वे हमारे देश के लोगों के साथ मिलकर, ठीक है ना, यहाँ पर क्या है, having come to take position with the people of my our country, हमारे देश के लोगों के साथ मिलकर उस चीज़ पर अपना अधिकार लेने आए हैं। टेक पोजीशन का मतलब होता है अधिकार लेना, उस चीज़ पर अधिकार लेने के लिए आए हैं जो अंत में क्या है? एक कॉमन विक्ट्री है, एक साझा जीत है। किस चीज़ की साझा जीत है? ऑफ फॉर जस्टिस, न्याय की, ठीक है, शांति की, एंड ह्यूमन डिग्निटी, और मानवीय सम्मान की एक साझी जीत है। उसके ऊपर अपना अधिकार लेने के लिए यहाँ पर जितने भी इंटरनेशनल लीडर्स या डिस्टिंगिश्ड गेस्ट आए हैं, हम उनका सबका धन्यवाद करते हैं। नेक्स्ट है फिर, we have at last achieved our political emancipations, और अंततः हमने क्या कर लिया था, अपना राजनीतिक इमानसिपेशन का मतलब था फ्रीडम फ्रॉम रिस्ट्रिक्शन, जो पाबंदियाँ हैं उनसे आज़ादी प्राप्त होना, और हमें अपना राजनीतिक इमानसिपेशन बोल सकते हैं, फ्रीडम या मुक्ति बोल सकते हैं, हमें हमारी राजनीतिक मुक्ति प्राप्त हो गई थी। We pledge our self to liberate all our peoples from the continuing bondage of poverty, deprivation, suffering, gender and other discriminations. और हम शपथ लेते हैं, हम प्लेज करते हैं, क्या शपथ लेते हैं कि हम अपने सभी लोगों को गरीबी, भूख, दुख, लिंग भेद और अदर जो डिस्क्रिमिनेशन है, अन्य भेदभावों के जो कंटिन्यू बॉन्डेज है, जो निरंतर बंधन है, उनसे हम क्या करेंगे, उनको रिलीव करेंगे, मुक्ति दिलाएंगे। नेक्स्ट है, never and never again shall it be that this beautiful land will again experience the oppression of one by another. और ऐसा फिर कभी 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 नहीं होगा कि यह सुंदर धरती एक का किसी अन्य के द्वारा दमन अनुभव करेगी, शोषण अनुभव करेगी, आज के बाद ऐसा नहीं होगा। नेक्स्ट है, the sun shall never set on so glorious a human achievement. और इस मानवीय उपलब्धि का इतना शानदार सूरज, उसका कभी सूर्यास्त ना हो, हम ऐसे दुआ करते हैं। लेट्स फ्रीडम रेन, आज़ादी को शासन करने देते हैं, स्वतंत्रता का शासन हो, और उसके साथ में गॉड ब्लेस अफ्रीका, ईश्वर भगवान अफ्रीका को अपना आशीर्वाद।